जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल मुख्य परीक्षा के जो है फाइनल कट ऑफ के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि इसका जो है रिजल्ट जो है जारी कर दिया गया है। अब बात आई है फाइनल कट ऑफ की ओर। आखिरकार फाइनल कट ऑफ के लिए कितना नंबर आपका होना चाहिए कि आपका जो है फाइनल सिलेक्शन, यहाँ दोस्तों आपका फाइनल सिलेक्शन जो है आसानी से हो सके। तो आज हम वीडियो में, इसी वीडियो में बात करने वाले हैं। और आप लोग जाके कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि आप लोग को कितने मार्क्स हैं और आप लोग का जो है जो है डीवी के लिए जो है बुलावा आया है कि नहीं आया हुआ है। तो अब हम बात करते हैं लेखपाल के बारे में। अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बात कर लेते हैं कटाव के बारे में कि अगर आपके अगर आपके आप अगर जनरल स्टूडेंट हैं, अगर आपके 78 से 79 के बीच, जी हाँ दोस्तों 78 से 79 के बीच अगर आपके इतने मार्क्स बढ़ रहे हैं तो आप अपने आप को जो है एकदम सेफ मान सकते हैं। आपका सिलेक्शन जो है आसानी के साथ जो है हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका सिलेक्शन आसानी के साथ हो जाएगा। अगर वहीं अगर बात की जाए ओबीसी कैंडिडेट की, तो ओबीसी की कटाफ जो है जनरल के मुकाबले थोड़ी सी ज़्यादा जा सकती है, क्योंकि आपको पता है कि जो ओबीसी की स्टूडेंटों की संख्या होती है वो ज़्यादा होती है जनरल के मुकाबले, तो इनकी कटाफ जो है थोड़ी सी ज़्यादा जा सकती है। अगर वही ईडब्ल्यूएस की बात की जाए तो आपके अगर सतहत्तर से लेकर के उन्यासी के बीच अगर आपके इतने मार्क्स बढ़ रहे हैं तो आप जो है अपने आप को सेफ मान सकते हैं। आप लोग अपना डॉक्यूमेंट अच्छे से रेडी रखिए, क्योंकि आपका सिलेक्शन आसानी से जो है फाइनल कटाफ फाइनल में होने वाला है। अगर वहीं एससी की बात की जाए तो चौहत्तर से छिहत्तर के बीच में, अगर एसटी की बात की बात की जाए तो वहाँ पे अड़सठ से सत्तर नंबर के बीच में आपका सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा। अगर वही फीमेल की बात की जाए तो फीमेल जो कैंडिडेट हैं आपके, तो उनका जो है अठहत्तर से जो है अस्सी के बीच में। अगर जो पीएच कैंडिडेट हैं जिनको बुलाया गया है जीरो नंबर से लेकर के, मतलब कि जीरो प्लस, मतलब कि अगर इनका नंबर जो है जीरो से ज़्यादा है तो जो है डीवी के लिए जा सकते हैं। तो अगर उनका फाइनल कट ऑफ देखा जाए तो पैंसठ प्लस रहने की पूरी उम्मीद है, इससे कम तो मुश्किल लग रहा है कि उनका सिलेक्शन होने वाला है। अगर वही बात की जाए एक सर्विसमैन की, तो इनका भी जो है बहत्तर से पचहत्तर नंबर के बीच में अगर इतने मार्क्स बढ़ रहे हैं तो इनका सिलेक्शन जो है आसानी के साथ होने वाला है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि फाइनल के लिए तो आप लोग जो है अपना डॉक्यूमेंट अपना डॉक्यूमेंट जो है अच्छे से रेडी रखे रहिएगा। यहाँ दोस्तों आप लोग अपना डॉक्यूमेंट जो है अच्छे से रेडी रखी रेडी रखिएगा, ताकि जो है आपको डीवी में जो है समस्याएं ना होनी पड़े। नहीं तो अगर आपको डीवी से बाहर कर दिया गया तो निश्चित रूप से आपको जो है समस्याओं का सामना जो है करना पड़ेगा। तो आप लोगों को जाके कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि आप लोग को कितने मार्क्स बढ़ रहे हैं, कितने मार्क्स बढ़ रहे हैं, और आप लोग जो है आप लोग को डीवी के लिए जो है बुलाया गया है कि नहीं है। तो अगर जो है आपको डीवी के लिए बुलाया गया है, अगर आपके जितने मार्क्स बढ़ रहे हैं वहाँ पे जो कटाफ बताई गई है, अगर आप जिस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, अगर आपको उतने, आपके उतने मार्क्स बढ़ रहे हैं तो आप लोग जो है निश्चिंत हो जाइए। बस अपने डॉक्यूमेंट को जो है आप अच्छे से जो है तैयार रखिए, ताकि आपको जो है डीवी में डीवी में जो है आपको समस्याओं का सामना ना करना पड़े। तो ऐसी अमेजिंग जानकारी को पाने के लिए चैनल को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।